करवा चोध का व्रत हर भारतिय नारी के लिए हर सुहागन इस्त्री के लिए खास होता है जाहे वो देश में हो या विदेश में हो हर इस्त्री अपने पती की लंबी आयू के लिए ये व्रत रखती है और साथ ही भगवान से ये कामना करती है कि उनके बीच का प्यार, विश्वास और उनका साथ ऐसे ही बरकराद है करवा चोध का व्रत व्रत की तरह नहीं बलकि तेवहार की तरह मनाया जाता है और हर इस दरी कि ये काम ना रहती है कि वो अपने पती के लिए ये वरत रखे और साथ ही आईए जानते हैं कि इस बार हमारे बोजपुरी जगत की बोजपुरी स्टार्स की पत्नियों ने कितनी तयारी की है करवाचोध वरत के लिए चलिए पहले चलते हैं खेसारी लाल यादों की पत्नी चंदा यादों के पास और जानते हैं कि इस बार उनकी तैयारी किस किस्म की है तो आपको बता दे कि चंदायादो कई सालों से करवा चोथ का वरत रखती है और पती की दिरगायू साथ ही साथ पती की सफलता की कामना करती है आपको ये बात जानकर बहुत हैयानी होगे कि चंदायादो जो चूणिया पहनती है उसमें भी वो अपने और खेसारी लाल यादो की तस्वीर बनवाती हैं और उसे ही वो वेर करती हैं अगर आपको यकीन नहीं होता है तो देखिए चंदा यादो की ये फोटोग्राप्स जिसमें उन्होंने वही चुडिया पहनी है जिसमें खेसारी लाल यादो और उनकी दोनों पती-पतनी की एक साथ तस्वीर हैं साथ ही चंदा यादो पूरे वीदेविधान से इस दिन करवा चौद का वुरत रहती हैं खेसारी लाल यादो पतनी से चाहे इस दिन कितने भी दूर क्यों न हो वो इस्पेशली चंदायादों के लिए सारे शूट छोड़ कर घर आते हैं, उनका व्रत खुलवाते हैं और साथ ही ये जोड़ा पूजा पाड़ भी करता है और अब चलते हैं पवन सिंग की तरफ जी हाँ पवन सिंग की शादी हुए अभी जादा वक्त नहीं गुजरा है, मात्र छे महीने की शादी है और कहा जा रहा है कि जोती सिंग भी इस बार पूरे विदी विधान से उनके लिए व्रत रखने वाली है वैसे भी जोती सिंग के प्यार में पवन सिंग ने अपनी कैसी नोवा वाली इमेज को पूरी तरह से तोड़ कर एक पतनी वरता वाले पती बन चुके हैं तो आप समझ सकते हैं भले ही शूटिंग में कितनी व्यस्तता क्यों नहों पवन सिंग अपनी पत्नी के लिए करवा चौत के दिन उनके साथ रहेंगे ताकि जोती सिंग उस दिन चान देखकर उसके बाद अपने पती के हाथों व्रत तोड़े जिससे उनके बीच का प्रेम के लिए हर साल करवा चौत का व्रत रखती है और हर साल रवी किषन चाहे जहां भी शूटिंग करते हों आपको बता दे कि रवी किषन साथ के फिल्मों में भी बहुत एक्टिव हैं अगर वो साथ में भी शूटिंग करते हैं वहां से वो इस favori छुटिंग लेकर आते हैं ताकि अपनी पत्नी रीती के साथ वो करवा चौत व्रत में पूरी विधी विधान्स के साथ पूजा कर सके और चान देखने के बाद उनका व्रत खुलवा सके तो आपने देखा कि किस तरह से भोजपुरी स्टार्स की पत्निया भी उनकी लंबी आयू के लिए करवा चौत का व्रत रखती है यकीर है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए बोजपुरी रिकत की हाट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल भूलिए